Good morning friends, I am here with a new video. इस वीडियो में बात करेंगे हम R I E C E E N C E R T इसकी वेबसाइट में क्या अभी चेंज किया गया है, क्या अपडेट है, और बात करेंगे कि आपके जो ट्वेल्थ के एग्ज़ाम है, प्लस टू के एग्ज़ाम है, सीनियर सेकेंडरी के एग्ज़ाम है, वो कब तक होने की संभावना है, वो क्या न्यूज़ हमें मिल रही है, उसके बारे में बात करेंगे और भी बातें करेंगे। तो आप वीडियो को अंत तक देखिएगा और आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको समय से सारी जानकारियां मिल सके। चलिए शुरू करते हैं। मैंने ये वेबसाइट खोल ली है, तो यहाँ पे शुरू शुरू में आपको लिखा मिलता है कि web portal, web portal is desktop and compatible, please try filling up the form using a laptop और desktop, don't use mobile phones. तो आपको क्या है, ये जो पोर्टल है इसका वो लैपटॉप, लैपटॉप और डेस्कटॉप फ्रेंडली है, तो इस पे ही आपको ये फॉर्म है वो फिल करना है, आपको मोबाइल का यूज नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखें। ये पहले नहीं लिखा हुआ था, अब लिखा हुआ आ रहा है, तो इस बात का ध्यान रखेंगे, डोंट यूज मोबाइल फोन्स। ठीक है दोस्तों, ये बड़ी जानकारी थी तो आपको दे रहा हूं क्योंकि अभी बच्चों ने फॉर्म भरना शुरू किया है, आप लोगों ने फॉर्म भरना शुरू किया है। दूसरी बात, जो रजिस्ट्रेशन लिंक आप यहाँ से भी खोल सकते हैं, ऊपर से भी खोल सकते हैं, यहाँ आपको दिखाई दे रहा है रजिस्ट्रेशन, आप यहाँ से भी खोल सकते हैं। ठीक है, और नीचे जो लिंक दिया हुआ है, मैंने आपको पहले भी बताया था, ये लिंक आप यहाँ से भी खोल सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ये ब्लू पे आप क्लिक करके यहाँ से खोल सकते हैं। और यहाँ आपको लिखा मिल रहा है कि fee payment will start soon, तो इसकी आप चिंता नहीं करें, आप रजिस्ट्रेशन करवा दें, ये फी पेमेंट, फीस का पेमेंट है वो बाद में होगा। चलिए दोस्तों, ये तो हो गई वेबसाइट की बात। और आपको कोई मदद की जरूरत है तो ये आप video tutorial for C E E twenty twenty one ये देख सकते हैं, एप्लीकेशन प्रोसेस एंड ओवरव्यू, तो या आप यहाँ क्लिक करके देख सकते हैं। ठीक है, तो बहुत सारी जानकारी आपको यहीं से मिल जाएगी। चलिए आगे बात करते हैं फ्रेंड्स। आज के दैनिक भास्कर में ये न्यूज आई है, ओ एम आर सीट पर डेढ़ डेढ़ घंटे के सिर्फ चार पेपर करा सकते हैं। राजस्थान समेत तीन राज्य तीन घंटे की परीक्षा के पक्ष में, और पंद्रह जुलाई से छब्बीस अगस्त के बीच हो सकती है परीक्षा। परीक्षा के लिए दो टाइम स्लॉट प्रस्तावित किए गए हैं, पंद्रह जुलाई से एक अगस्त और आठ अगस्त से छब्बीस जुलाई, छब्बीस अगस्त। तो मैं आपको और दिखा देता हूं आपको, ये देखिए, पंद्रह से छब्बीस, पंद्रह जुलाई से छब्बीस अगस्त के बीच परीक्षा हो सकती है, और परीक्षा के दो टाइम स्लॉट, और पंद्रह जुलाई से एक अगस्त और आठ अगस्त से छब्बीस अगस्त, तो दो टाइम स्लॉट हैं ये, ये प्रस्तावित किए गए। अब मैं इसके साथ साथ बता देता हूं आपके पास, मैं पूरी न्यूज सुना दूं आप, आप चाहें तो। चलिए मैं शुरू कर देता हूं।
थोड़ा समय तो लगेगा, लेकिन न्यूज़ आपके काम की है तो मैं आपको पूरी सुन, पढ़ के सुना देता हूँ। CBSE की ट्वेल्थ की परीक्षाओं, परीक्षा में छात्रों से अपने ही स्कूल में ओएमआर सीट पर डेढ़ डेढ़ घंटे के केवल चार पेपर लिए जा सकते हैं, यानी नब्बे मिनट के। नई डेट शीट एक जून तक जारी हो सकती है। दरअसल देश के थर्टी टू राज्य, बत्तीस राज्य व केंद्र शासित प्रदेशों ने बारहवीं की परीक्षा लेने पर सहमति जताई है। केवल चार राज्यों, दिल्ली, महाराष्ट्र, गोवा व अंडमान निकोबार ने परीक्षाएँ नहीं लेने की बात की है कि परीक्षा लेने की कोई जरूरत नहीं है, बच्चों को ऐसे प्रमोट किया जाए या और कोई फॉर्मूला दिया जाए, ऐसी ये बात कर रहे हैं। परीक्षा पर सहमत राज्यों में से भी तीन राज्य, तीन राज्य हैं, राजस्थान, तेलंगाना, त्रिपुरा। ये सहमत तो हैं, लेकिन पहले विकल्प यानी परीक्षा केंद्रों पर ही पारंपरिक तरीके से तीन घंटे की लिखित परीक्षा, परीक्षा का पक्ष लिया। ये कह रहे हैं कि राजस्थान, तेलंगाना व त्रिपुरा की पहले की तरह ही परीक्षा होनी चाहिए, परीक्षा केंद्र पर होनी चाहिए, अपने स्कूल में नहीं होनी चाहिए। और इन राज्यों ने कहा कि अंत समय में अचानक फॉर्मेट बदलना उचित नहीं होगा। जबकि जो उनतीस राज्य हैं, ट्वेंटी नाइन स्टेट्स हैं, उन्होंने दूसरे विकल्प का समर्थन करते हुए कहा है कि परीक्षा केंद्रों के बजाय छात्रों को अपने ही स्कूल में ओ एम आर सीट फॉर्मेट में डेढ़ घंटे के चार पेपर लिए जाएं। मुझे भी यही ठीक लगता है कि जो उनतीस राज्य मांग कर रहे हैं तो अपने ही स्कूल में परीक्षा होनी चाहिए, जिससे वो बच्चे भी फ्रेंडली महसूस करेंगे और खतरा भी कम हो जाएगा अपने स्कूल में, और नब्बे मिनट में ये हो जाएगा। और ओ एम आर सीट पे होंगे तो संपर्क भी कम होगा। इनमें एक लैंग्वेज में तीन इलेक्टिव पेपर हों। हालांकि सहमति देने वाले राज्यों केरल, असम, पंजाब, झारखंड, सिक्किम व दमन दीव ने कहा है कि परीक्षा लेने से पहले छात्रों को वैक्सीन दी जाए। कर्नाटक, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश व हरियाणा ने यह भी कहा है कि पेपर पैटर्न में कम बदलाव हो। ये आपने, ये न्यूज आपने देख ही ली है, पंद्रह जुलाई से छब्बीस अगस्त के बीच परीक्षा हो सकती है। इसके बारे में मैं बताऊंगा इसका मतलब क्या है। इसका मतलब ये भी है कि ये आपका जो qualifying marks डालने का समय है वो ऑटोमेटिक बढ़ जाएगा, है ना। ऑटोमेटिक कैसे बढ़ेगा? क्योंकि आपका ये पहले का समय दे रखा है, लेकिन छब्बीस अगस्त तक या ये जैसे पहले स्लॉट में होती है पंद्रह जुलाई से एक अगस्त तक होती है, ठीक है, या आठ अगस्त से छब्बीस अगस्त होती है, तो सितंबर तक आ पाएगा रिजल्ट। तो इसलिए आपको बिल्कुल चिंतित होने की जरूरत नहीं है कि सितंबर में रिजल्ट आएगा, तो उसकी डेट है वो भी सितंबर ही रहेगी। और अक्टूबर में आएगा तो जो qualifying marks डालने की डेट है ना आपकी प्लस टू वाली, वो भी अक्टूबर रहेगी। कोई चिंता नहीं करें आप, फॉर्म भरें आप तो। अब आगे जो न्यूज है वो है कि CBSE को देखकर ही राज्य करेंगे अपना, राज्य तय करेंगे अपना रुख। CBSE की डेट शीट वह डेट शीट व परीक्षा का फॉर्मेट घोषित होने के बाद ही ज़्यादातर राज्य स्टेट बोर्ड की परीक्षा का फॉर्मेट तय करेंगे। तो सबसे पहले CBSE की डेट शीट घोषित होगी और परीक्षा का जो फॉर्मेट होगा वो ही राज्य अपनाने की कोशिश करेंगे। जैसे राजस्थान वाले हैं, हरियाणा वाले, ये सोचेंगे जैसे CBSE का है वैसा ही हम भी अपना लें या उसके अनुसार कर लें, जैसे भी। हालांकि पहले ही केंद्रीय स्पष्ट कर चुका है कि राज्य अपनी परिस्थिति के मुताबिक निर्णय लेने के लिए स्वतंत्र है। फिर भी बारहवीं के बाद की पढ़ाई व प्रतियोगी परीक्षाओं में अपने राज्य के बच्चों के लिए बेहतर अवसर सुनिश्चित करने के लिए राज्यों का प्रयास होगा कि CBSE के पैटर्न को ही अपनाया जाए। ओएमआर सीट का क्या फायदा होगा देश की, ये जो फायदा बता रखा है यहाँ, क्या फायदा होगा? ओएमआर सीट में एग्जाम होगा नब्बे, नब्बे मिनट का एग्जाम होगा, उससे फायदा क्या होगा? तो यहाँ बता रखा है कि देश की तमाम पेशेवर पाठ्यक्रमों की प्रवेश परीक्षा है, जेईई, नीट है, बहुत सारी एग्जाम्स हैं, वो आगे हो गए हैं, पोस्ट, पोस्टपोन हो गए हैं। तो ये प्रवेश परीक्षा में आंसर शीट के स्थान पर ओएमआर शीट इस्तेमाल की जाती है, है ना। तो उनकी परीक्षाएं होती हैं, उसमें ओएमआर शीट होती है। इसमें छात्रों को जवाब लिखने नहीं होते, गोले से, गोले को पेन से रंगना होता है। इस फॉर्मेट में परीक्षा से फिजिकल टच को कम से कम किया जा सकता है। मूल्यांकन भी कंप्यूटर के जरिए होने से रिजल्ट जल्दी मिल सकता है। तो ये बात हो गई। बहुत सारी परीक्षाएं CBSE की या जो, जो ट्वेल्थ की एग्जाम नहीं हुई, अटकी हुई हैं, तो आप भी चिंता नहीं करें, जो फॉर्म निकला हुआ उस फॉर्म को भर दीजिएगा। और दोस्तों मैं आपसे जुड़ा रहूंगा और एक बात और कहूंगा कि आप मेरे चैनल से जुड़े रहें और मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाएं तो आपको reasoning, reasoning, teaching aptitude and attitude और लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी के मोर देन हंड्रेड वीडियोज मिलेंगे। तो आप वहाँ जाके आप पढ़ सकते हैं, इसकी तैयारी कर सकते हैं। और सबका सिलेबस तो एक ही है, बस लेवल का फर्क होगा। ए थोड़ा सरल होगा, बी उससे कठिन होगा, ग्रुप बी, और सी इन दोनों से कठिन होगा। ओके दोस्तों, अगले वीडियो में फिर मिलता हूं, तब तक के लिए नमस्कार। और जानकारी चाहिए तो आप मेरे telegram channel से जुड़ सकते हैं। Thank you, जय हिंद।